गाइस हम आ गए हैं अपने किचन पर और मैं आपके साथ आज बहुत ही आसान और दस मिनट में बनने वाली तीन चटनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जो पहली चटनी है हमारी वो है karonde ki Chatni, जिसमें मैंने पाँच छह करौंदे ले लिए हैं और दो मिर्च ले लिया है और धनिया ले लिया है और लहसुन। तो ये इसमें मिक्सर में मैं डालूंगी करौंदे और धनिया और ये चार लहसुन की कलियां और दो मिर्च और ये नमक और थोड़ा सा पानी। तो गैस ये देखिए karonde ki Chatni बनके तैयार हो गई है। आप पकौड़े के साथ या समोसे वगैरह, चाट टिक्की विक्की के साथ आप बहुत आसानी से बनाकर और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो गाइस ये है हमारी दूसरी चटनी। ये तो कॉमन सबको ही बना के ही खाता है, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये इसमें डाल दिया हमने धनिया और धनिया और टमाटर की चटनी, और ये हमने डाल दिया वन टमाटर, दो मिर्च, चार लहसुन की कलियां और और ये थोड़ा सा पानी। देखिए हमारी टमाटर और धनिया की चटनी बनके तैयार हो गई है और बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है। इसको तो आप किसी के पास चावल, रोटी, सब्जी डेली में आप बना के खाइए, बहुत ही अच्छा लुक देता है। और पकौड़ी वगैरह, मूंग वूंग की दाल की पकौड़ी बनाइए तो उसके साथ बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। अब हम अपनी तीसरी चटनी बनाते हैं। तो गाइस मेन ही हमारी तीसरी चटनी, और तीसरी चटनी मेन इम्पॉर्टेंट इसमें लहसुन है। लहसुन मैंने इसमें काफ़ी के ले लिए, तेरह से चौदह कलियां ली हैं। तो ये देखिए मैं लहसुन डाल दूंगी और इसके बाद धनिया ली है और दो मिर्च लिए हैं और जस्ट हल्का सा पानी डालेंगे, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस एक दो बूंद, और ढक्कन बंद कर लेते हैं। ठीक है, चटनी बन के तैयार हो गई। इसको थोड़ा सा महीन ना पीसे, खड़ा खड़ा पीसे तो बहुत अच्छी लगती है। और वैसे इसको जैसे सैंडविच वगैरह आप बनाए तो सैंडविच वगैरह के साथ बहुत अच्छी लगती है और डेली यूज में तो अच्छी लगती है। सैंडविच हो गया, समोसे हो गए, पकौड़ी हो गए, चाट वाट हो गया, उनके साथ और भी टेस्टी लगती है। मेन इसमें लहसुन बहुत ही अच्छी खुशबू देती है। तो गाइस ये गाइस ये मेरी तीनों चटनी की रेसिपी बनके तैयार हो गई है और ये चटनी वाकई में बहुत ही कम टाइम में दस मिनट के अंदर ही तीनों चटनी बनके तैयार हो जाती हैं और कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो गाइस अगर ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन इसी तरह आप लोगों को पहुंचती रहे। और तो thank you guys.